बिस्ムिल्लाहिर्राह्मालीर्राहिम हैलो लॉन्नर्स उमीद करता हूँ आग सब हैरियासिजर होगे टूरे टोपिक जो है वो ।फॉमडेशन ओफ करिकुलम पे है तो किसी भी मकसद को टैक करने के लिए जो है वो foundations of curriculum जो है वो as a base इस्तमाल की जाती है जो basic criteria होता है किसी भी aims and objectives को set करने के लिए तो उस मकासद को मदे नज़र रखते हुए एक अलाम मुहम्मद इकबाल रह्मत अलाय का एक मेरे जैन में आ रहा है कि मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सर्फराजी मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सर्फराजी मैं इसी लिए मुसल्मा मैं इसी लिए नमाजी हमें अपनी जिंदगी में एक अच्छा मकसद जो है वो जहन में रखना चाहिए और जो कि इसलाम और दीन की सर्बलंदी के लिए होना चाहिए तो मकास्द को तैय करने के लिए या एम्स एंड अब्जेक्टिव जो हमने सेट करने है तो first of all basic जो है वो foundations को of curriculum को इस्तमाल किया जाता है जो के चार foundations है एक philosophical sociological और psychological और fourth one है economical मकास्द को तैय करने के लिए जो aims एंड उजेक्टिव जो हम सेट करते हैं उसमें first of all पे philosophical ideology आती है जिसमें जो है उसको ideological philosophy हम कह सकते हैं जो के जिसमें नजरियाई Islam या religious जो होता है उसको उसका point of view और दूसरा जो है वो state का point of view जो है उसको असर अंदाज जो है वो होता है इन दोनों का जो है आपस में contradictor जो है वो नहीं होने चाहिए जो भी नजरियाद जो हम तैय कर रहे हैं इन दोनों को state जो है उसका वो जो religious point of view है उन दोनों का जो है उसको मंते नजर रखते हुए जो है वो निसाब साजी की जाती है इसको जो है वो philosophical foundation कहा जाता है फ़र्द जो है वो sociological foundation है जिसमें particularly जो हमाई society की क्या जरूरत है society में लोग किस तरह रहते हैं उनका जो creation का तरिका है वो किया है उनके culture किस तरह है society में जो civilization है वो किस तरह की है उनके जो रस्म और वाज है वो किस तरह है इन चीजों को देखते हुए हमने जो निसाब जो हमने तैक करना है बच्चों के लिए इसमें जो society का रोल भी इसमें एहम जो है वो समझा जाता है उसको नज़ अंदाज नहीं कर सकते इसको मदे नज़ रखते हुए ही हम अपना निसाब है जो उसको तियार करेंगे जो के बच्चे को अच्छे तरीके से जो syllabus होगा जा जो निसाब तै किया जाएगा अच्छे तरीके से बच्चा उसको समझ सकेगा क्योंकि society को भी हमने उसको उसमें शामल किया है psychological जो foundation है वो बहुत ही important curriculum में इसको समझा जाता है क्योंकि इसमें बच्चों को देखते हैं कि उनकी जो जहनी इस्ततात है वो कैसी है बच्चों की बच्चों का दिलचस्पी बच्चे किसमें लेते हैं या हम अपना नसाब किस तरीके से बनाएं कि जो बच्चे जो है वो psychological उसको अच्छे तरीके से समझ जाएं या इस तरीके से बच्चों को अच्छी समझ जाएगी इंडिविज्विली तोर पर तो इसमें जो है psychological हमें जो है अगर फर्ज करेंगे अगर हम टू क्लास है या थरी क्लास है एविलिएशन दें तो बच्चे उसको नहीं कर सकेंगे क्योंके जो cognitive development है वो अभी develop हो रही है अब जो है आसा आसा जो है उसके psychological parameters जो है वो increase हो रहे हैं इसके बाद last one जो है fourth one जो है economical foundation of curriculum इसको कहा जाता है जिसमें यह तया किया जाता है कि बच्चों को ऐसा नसाब पढ़ाया जाए जो उनको अपना carrier बनाने में बदद करे जैनि कि ऐसा helpful बच्चों के हो कि जो उसको job हासल करने में maximum support कर सके for example अगर एक city है जहाँ पर होटी कल्चर जा नर्सरी ज्यादा grow की जाती है तो वहाँ पर ingredient society है उसका क्याम होना चाहिए या university में होटी कल्चर को promote करना चाहिए ताके जो students हैं वहाँ के वो आपने लाके में ही रहते हुए जो है वो अपना अच्छा जो है रोजगार वो है वो तलाश कर सकें और इसके साथ साथ मुलकी मौशत में वो एक बहुत अच्छा रीड की हड़ी याजा साबत हो सकते हैं तो ये था sociological curriculum जो किसी भी निसाब को तैह करने के लिए जो हम foundations basic set करते हैं अपने aims and objectives को हासल करने के लिए वो इन चारों point को हम हासल करने के बाद जो है वो अपना निसाब तैह करते हैं जिससे एक बच्छा जो है वो अपनी मंदल मक्सूद तक असानी से पहुंच सकता है Thanks and Allah Hafiz